Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं श्वसन के विभिन्न चरणों के अंतर्गत संपूर्ण श्वसन प्रक्रिया, बाह्य श्वसन, आंतरिक श्वसन, गैसों का परिवहन के बारे में डिटेल में बताऊंगी दोस्तों। एंड दोस्तों, इससे पहले मैं फर्स्ट पार्ट में श्वसन क्या है और कौन-कौन से अंग भागीदारी लेते हैं इसमें, उसके बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। आप आंतरिक श्वसन, बाह्य श्वसन, गैसों का परिवहन, O2 का परिवहन, CO2 का परिवहन, इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन, ग्लाइकोलिसिस, क्रेब्स चक्र, ये सब क्या होते हैं इसके बारे में आप आज वीडियो देखने के बाद कोई भी डाउट नहीं रहेगा आपको। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, किसी भी राज्य के TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 video, videos previous year MCQs के बनाए जा चुके हैं, उन सभी वीडियोज का प्रैक्टिस करके आप अपनी तैयारी का जांच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर। जैसे कि दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने बता चुकी हूँ कि जो हमारी श्वसन क्रिया होती है वह श्वसन जो है, श्वसन है क्या, इसके बारे में बताई हूँ कि ऑक्सीजन द्वारा भोज्य पदार्थों यानी ग्लूकोज का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पन्न करने की प्रक्रिया ही श्वसन कहलाती है। इसके अंतर्गत सबसे पहले हमारे नासिका आती है, जब हम वायु ग्रहण करते हैं तो नासिका से ग्रहण करते हैं, फिर हमारे फेरिंग्स यानी ग्रसनी में जाता है, उसके बाद स्वर यंत्र यानी लैरिंग्स में जाता है, उसके बाद श्वास नली यानी ट्रेकिया के रास्ते फेफड़ों में पहुंचा दिया जाता है और फेफड़ों में एल्वियोलाइज में गैसों का आदान प्रदान होता है। जैसे कि एल्वियोलाइज में गैसों का आदान प्रदान यानी कि रक्त कोशिकाएं एल्वियोलाई से जुड़ी होती हैं और रक्त कोशिकाओं में से जो हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेता है और अशुद्ध रक्त से O2 जो है वह बाहर निकल जाता है। यही संपूर्ण श्वसन क्रिया होता है दोस्तों। और हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ग्रहण करके हमारे कोशिकाओं तक जाता है, कोशिकाओं, कोशिकाओं में जाकर के माइटोकॉन्ड्रिया को दे देता है। माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन जो होता है वो ग्लूकोज का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पन्न करता है। यही होता है हमारा संपूर्ण श्वसन क्रिया। ये पार्ट वन में मैं बता चुकी हूँ। आज के चरण में संपूर्ण श्वसन क्रिया के चरणों के बारे में डिटेल में बता रही हूँ। दोस्तों, वीडियो को एक सेकेंड भी स्किप मत कीजिएगा यदि आपको पूरी जानकारी चाहिए तो। तो दोस्तों, सबसे पहले श्वसन के चरणों में कौन-कौन से आता है? बाह्य श्वसन, यानी कि सबसे पहले हमारे फेफड़ों में श्वसन होता है। जो श्वसन हमारे फेफड़ों में होता है उसे बाह्य श्वसन कहते हैं। यानी कि बाह्य श्वसन के अंतर्गत हमारे श्वासोच्छ्वास यानी कि ब्रीदिंग आता है, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, ये बाह्य श्वसन के अंतर्गत आता है। यानी इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन, इंस्पायरेशन श्वास अंदर लेना, एक्सपायरेशन श्वास बाहर छोड़ना।
एंड बाह्य श्वसन के अंतर्गत गैसों का विनिमय भी आता है, जो एल्वियोलाई में गैसों का विनिमय होता है। तो बाह्य श्वसन के अंतर्गत ब्रीदिंग, जिसके अंतर्गत इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन और गैसों का विनिमय आता है। उसके बाद दूसरा स्टेप आता है, जब गैसों का विनिमय हो गया तो अब हीमोग्लोबिन लेकर के जाएगा O2 को कोशिकाओं तक और अशुद्ध रक्त से O2, CO2 बाहर निकल जाएगा। तो ये गैसों का विनिमय होता है, यानी O2 का परिवहन कैसे होता है और CO2 का परिवहन कैसे होता है। O2 का परिवहन हीमोग्लोबिन के द्वारा और CO2 का परिवहन तीन स्टेप में होता है, कार्बो बाइकार्बोनेट के रूप में, प्लाज्मा में घुलकर और कार्बोमिनो यौगिक के रूप में। एंड तीसरा स्टेप आएगा आंतरिक श्वसन। अब जो परिवहन करके O2 हीमोग्लोबिन ले गया है, ऑक्सीजन को परिवहन करके कोशिकाओं तक ले जाता है और माइटोकॉन्ड्रिया के देता है, वही होता है आंतरिक श्वसन। इसे कोशिकीय श्वसन भी कहते हैं। आंतरिक श्वसन के अंतर्गत अनाक्सी श्वसन और ऑक्सी श्वसन। अनाक्सी श्वसन जो होता है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, जिसे अनएरोबिक कहते हैं, इसे ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया भी कहते हैं। और ऑक्सी श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, जिसे एरोबिक रिस्पायरेशन भी कहते हैं, इससे क्रेब्स चक्र भी कहा जाता है। ये माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है क्रेब्स चक्र, यानी कि ऑक्सी श्वसन। और जो ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया अनाक्सी श्वसन होता है, यह कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है, यानी साइटोप्लाज्म में संपन्न होता है। ये मैं एक ओवरव्यू दी दोस्तों, इसमें से ही बहुत सारे क्वेश्चंस आपको बन जाएंगे। अब मैं इन सभी का वर्णन एक एक करके करूंगी। जैसा दोस्तों सबसे पहले हम बताएंगे कि बाह्य श्वसन क्या है। तो बाह्य श्वसन के अंतर्गत ब्रीदिंग और गैसों का विनिमय आता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ब्रीदिंग। जैसे कि दोस्तों ब्रीदिंग के अंतर्गत ब्रीदिंग होता क्या है, तो ब्रीदिंग यानी कि श्वासोच्छ्वास, इसे इंग्लिश में आप याद करेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। ब्रीदिंग यानी सांस लेना और सांस छोड़ना, ठीक है। हिंदी में श्वासोच्छ्वास ये हम बार बार भूल जाते हैं, इसलिए ब्रीदिंग। ब्रीदिंग के अंतर्गत क्या होता है, श्वास को अंदर लेना और श्वास को बाहर निकालना, यही ब्रीदिंग कहलाता है। हमारी ब्रीदिंग बर्थ रेट होता कितना है दोस्तों, ब्रीदिंग पावर पर मिनट में, तो हम एक मिनट में कितना सांस लेते हैं, 12 से 16 बार, यानी बर्थ रेट हमारा एक वयस्क मनुष्य की 12 से 16 बार प्रति मिनट होती है, ठीक है। अब ब्रीदिंग के अंतर्गत क्या होता है, हम श्वास लेते हैं यानी इंस्पायरेशन और श्वास छोड़ते हैं यानी एक्सपायरेशन, दो क्रियाएं होती हैं। तो ये है इंस्पायरेशन यानी श्वास को अंदर लेना। तो कैसे हमारा जो हवाएं होती है, गैसें होती है हमारे फेफड़े के अंदर कैसे जाती हैं दोस्तों, इंस्पायरेशन के अंतर्गत इसको हम जानेंगे। जैसा कि दोस्तों फर्स्ट वीडियो में मैं बता चुकी हूँ कि जो हमारा फेफड़ा है वह किस पे सधा हुआ होता है, किस पे टिका है, डायफ्राम पर, ठीक है। डायफ्राम पर हमारा फेफड़ा टिका हुआ है। और डायफ्राम बना किसका है, इंटरकॉस्टल मसल्स का बना हुआ है। डायफ्राम किसका बना हुआ है, इंटरकॉस्टल मसल्स का बना हुआ है। और यही इंटरकॉस्टल मसल्स जब फैलती है तो डायफ्राम जो है वह नीचे चला जाता है।
जब डायफ्राम नीचे चला जाता है तो जिससे हमारा वक्ष गुहा, प्लूरल गुहा का आयतन जो है बढ़ जाता है। इसी के परिणाम स्वरूप हमारे फेफड़े का भी आयतन बढ़ जाता है। जैसे कि दोस्तों फेफड़ा किससे ढका होता है? प्लूरल मेम्ब्रेन से, इसको ध्यान में रखिएगा, प्लूरल मेम्ब्रेन से फेफड़ा ढका रहता है। तो जिससे फेफड़े का आयतन बढ़ जाता है, तो फेफड़े का आयतन बढ़ने से होता क्या है कि फेफड़े में वायु का दबाव वायुमंडल से एक से तीन एम एम एच जी कम हो जाता है। जैसा कि दोस्तों वायु का और गैसों का गुण क्या होता है कि वह उच्च दाब से निम्न दाब की ओर जाती है। जैसा कि इसमें फेफड़े का आयतन ज्यादा हो गया, जगह ज्यादा हो गया, तो वायु दाब वहां पे कम हो गया और गैसें कहाँ जाती हैं? उच्च दाब से निम्न दाब की ओर। तो फेफड़ों में गैसों का वायु का दबाव कम हो गया और बाहर वायुमंडल में वायु का दबाव ज्यादा है, उच्च दाब है बाहर और फेफड़े में निम्न दाब है, तो गैसें उच्च दाब की से उच्च दाब से निम्न दाब की ओर जाती हैं। तो गैसें कहाँ आएंगी? वायुमंडल से फेफड़ों की तरफ आएंगी और बाहर की हवा फेफड़ों में प्रवेश करने लगती है और वह हवा तब तक फेफड़े में प्रवेश करेगी जब तक कि बाहर व अंदर का वायुदाब बराबर न हो जाए। तो ये है हमारा इंस्पायरेशन, यानी कि गैसों का अंदर आना, ठीक है, श्वास का अंदर आना। अब बात करेंगे एक्सपायरेशन की, ठीक है, यानी श्वास का बाहर जाना। यानी जब इंटरकॉस्टल मसल सिकुड़ती है तो डायफ्राम ऊपर उठ जाता है। जब डायफ्राम ऊपर उठ जाएगा तो वक्ष गुहा का आयतन कम हो जाएगा, उसके परिणाम स्वरूप फेफड़े के भीतर का भी आयतन कम हो जाता है। जब आयतन कम हो जाता है तो फेफड़े के भीतर का वायु दाब वायुमंडल से एक से दो एम एम एच जी अधिक हो जाता है, जिससे भीतर की हवा बाहर निकलने लगती है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन यानी कि श्वास अंदर जाते समय और श्वास बाहर जाते समय nitrogen, oxygen, carbon dioxide and जलवाष्प की मात्रा कितनी कितनी होती है, यानी कि इंस्पायरेशन यानी कि अंदर ली गई हवा में नाइट्रोजन उन उन्यासी यानी कि अठहत्तर परसेंट जाता है, अठहत्तर से उन्यासी परसेंट जाता है और बाहर भी अठहत्तर परसेंट ही निकलता है, यानी कि नाइट्रोजन का कोई उपयोग नहीं होता है। अंदर जाता है अठहत्तर परसेंट और बाहर भी आता है अठहत्तर परसेंट, यानी अठहत्तर से उन्यासी परसेंट। एंड ऑक्सीजन जो है अंदर जाता है इक्कीस परसेंट और बाहर निकलता है सत्रह परसेंट, सोलह से सत्रह परसेंट, ठीक है।
और कार्बन डाइऑक्साइड CO2 अंदर जाता है जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट और बाहर निकलता है चार दशमलव चार परसेंट। ज़्यादा बाहर कैसे निकलता है? जैसे कि अशुद्ध रक्त से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर के बाहर निकलता है, इसलिए शरीर की सभी अशुद्धियों को लेकर के कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के निकलता है, इसलिए जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट जाता है और चार दशमलव चार परसेंट बाहर निकलता है। एंड जलवाष्प जो है जीरो दशमलव पाँच परसेंट जाता है और छह दशमलव पाँच परसेंट बाहर निकलता है। तो दोस्तों ये तो था आपका ब्रीदिंग, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन बाह्य श्वसन के अंतर्गत, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, बाह्य श्वसन फेफड़े में संपन्न होता है, आंतरिक श्वसन कोशिकाओं में, ठीक है। तो बाह्य श्वसन के अंतर्गत हमने पढ़ा ब्रीदिंग यानी इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, श्वास लेना और छोड़ना। अब बात करेंगे इसी बाह्य श्वसन के अंतर्गत दूसरा है गैसों का विनिमय। दोस्तों गैसों का विनिमय कैसे होता है, यानी कि गैसों का अदला बदली। जैसे दोस्तों गैसें हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर जाती हैं, इसको आप ध्यान में रखेंगे तो आसानी से समझ जाएंगे कि गैसों का विनिमय कैसे होता है। जैसे कि दोस्तों फेफड़े में जो एल्वियोलाई होती हैं, जिसे कुपिकाएं भी कहते हैं, हिंदी में कुपिकाएं कहते हैं और इंग्लिश में एल्वियोलाई कहते हैं। तो आप एल्वियोलाई ही ध्यान में रखिए, क्योंकि दो तीन चीजें याद करेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो फेफड़ों की जो एल्वियोलाई होती हैं उसमें O2 और CO2 का विनिमय होता है, ठीक है, जिसे डिफ्यूजन प्रोसेस कहते हैं, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं, डिफ्यूजन प्रोसेस कहते हैं। यह विनिमय किस कैसे होती है, विसरण प्रक्रिया द्वारा, ठीक है, विसरण प्रक्रिया यानी कि डिफ्यूजन प्रोसेस कहते हैं, हिंदी में विसरण प्रक्रिया और इंग्लिश में डिफ्यूजन प्रोसेस, ठीक है। यानी दोस्तों शुद्ध वायु जो होती है वो पल्मोनरी शिराओं में और अशुद्ध वायु पुनः इसी रास्ते बाह्य श्वसन द्वारा बाहर आ जाती है। जैसा कि दोस्तों जो हार्ट वाला यानी हृदय वाला पार्ट है, यानी ब्लड सर्कुलेशन वाला पार्ट है, उसमें मैंने बताया है कि जो पल्मोनरी धमनी होती है उसमें अशुद्ध रक्त बहता है, वह दाएं निलय से अशुद्ध रक्त को लेकर फेफड़ों में जाती है शुद्ध होने के लिए, तो वहां किससे मिलती है, एल्वियोलाइज में। एल्वियोलाइज में रक्तवाहिनियों का जाल बिछा होता है। एल्वियोलाइज में फेफड़ों में जाती है शुद्ध होने के लिए, तो जो अशुद्ध रक्त होता है उसमें ज्यादा मात्रा किसकी होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाई ले लेती है और जो रक्त का हीमोग्लोबिन होता है वह एल्वियोलाई से ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेता है, जिससे रक्त शुद्ध हो जाता है और O2 बाहर निकल जाता है। तो रक्त शुद्ध हो जाता है, तो शुद्ध होने के बाद यह पल्मोनरी शिराओं से हृदय के बाएं निलय में जाता है और बाएं निलय से महाधमनी द्वारा समस्त शरीर में भेज दिया जाता है, कोशिकाओं तक भेज दिया जाता है हीमोग्लोबिन के माध्यम से। तो ये होता है विनिमय। जैसे कि दोस्तों हमारे फेफड़े में, प्रत्येक फेफड़े में 300 करोड़ कुपिकाएं यानी कि एल्वियोलाई पाई जाती हैं, ठीक है। और इन एल्वियोलाई में पतली पतली रुधिर वाहिनियों का जाल होता है, जो इसकी बाहरी झिल्ली बहुत ही पतली होती है, जो गैसों के विनिमय के लिए अनुकूल होती है। और एल्वियोलाई में O2 का दाब जो होता है दोस्तों वो 100 एम एम एच जी होता है, और रुधिर वाहिनियों में O2 का दाब कितना होता है, सैंतीस एम एम एच जी। तो वायु दाब, वा-, वायु या गैसें हमेशा किधर जाती है, उच्च दाब से निम्न दाब की ओर। तो उच्च दाब किधर है, एल्वियोलाई में है O2 का उच्च दाब, और निम्न दाब रक्तवाहिनियों में है। तो रक्तवाहिनियों में निम्न दाब होता है तो रक्तवाहिनियों का हीमोग्लोबिन जो होता है वह O2 को ग्रहण कर लेता है। तो एल्वियोलाई में से, एल्वियोलाई में उच्च दाब होता है और रक्तवाहिनियों में निम्न दाब होता है, तो एल्वियोलाई से, जिससे O2 alveoli से रक्तवाहिनियों में आने लगता है, ठीक है। और एल्वियोलाई में CO2 का दाब कम होता है तथा रक्तवाहिनियों में अधिक होता है। इसके परिणाम स्वरूप CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड रक्तवाहिनियों से एल्वियोलाई की ओर आने लगता है। और इसी क्रिया को यानी O2 का रक्तवाहिनियों में जाना एल्वियोलाई से और CO2 का रक्तवाहिनियों से एल्वियोलाई में आ जाना, यही होता है गैसों का विनिमय, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों, हमने जाना बाह्य श्वसन के बारे में। बाह्य श्वसन में हमने ब्रीदिंग में इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन, श्वास को अंदर छोड़ना बाहर ले, अंदर लेना बाहर छोड़ना जाने, और फिर गैसों का विनिमय यानी एल्वियोलाई में गैसों का विनिमय कैसे होता है, O2 CO2 का अदला बदली कैसे होता है। और अब हम जानेंगे दूसरा स्टेप, गैसों का परिवहन, ठीक है। इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन हो गया, गैसों का विनिमय हो गया। और जब विनिमय हो गया तो अब O2 को लेकर के जाएगा गैसों का परिवहन यानी ट्रांसफर ऑफ गैसेज में क्या होता है कि O2 का फेफड़ों से शरीर की कोशिकाओं तक जाना तथा CO2 का पुनः फेफड़ों तक वापस आने की क्रिया ही क्या कहलाती है, गैसों का विनिमय परिवहन कहलाता है, ठीक है, गैसों का परिवहन कहलाता है। तो इसके अंतर्गत हम दो बातें देखेंगे, O2 का परिवहन और CO2 का परिवहन। सबसे पहले हम जानेंगे O2 यानी ऑक्सीजन का परिवहन कैसे होता है। जैसे कि दोस्तों फेफड़ों की एल्वियोलाई से O2 रक्त वाहिनियों में पहुंचकर हीमोग्लोबिन से क्रिया करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण करता है। यही ऑक्सी हीमोग्लोबिन कोशिकाओं तक पहुंचकर हीमोग्लोबिन O2 से अलग हो जाता है। ठीक है, जब कोशिकाओं में पहुंच जाता है हीमोग्लोबिन तो ऑक्सीजन को दे देता है कोशिकाओं को, और वह कोशिकाओं O2 से हीमोग्लोबिन क्या होता है, अलग हो जाता है। तथा O2 जो होता है, यानी खाली काम है हीमोग्लोबिन का O2 को कोशिकाओं तक पहुंचाना, और कोशिकाओं तक पहुंचा दिया तो वो खाली हो गया, तब छोड़ दिया उसको कि ऑक्सीजन तुम जाओ अब कोशिकाओं के पास। तो ऑक्सीजन जब कोशिकाओं में पहुंच जाता है, ठीक है, तो इस प्रकार ऑक्सीजन कोशिकाओं तक पहुंच जाता है। जैसे कि दोस्तों एक ग्राम हीमोग्लोबिन एक दशमलव तीन चार एम एल O2 को अपने साथ लेकर जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, एक ग्राम हीमोग्लोबिन कितना ऑक्सीजन लेकर के जाता है कोशिकाओं की तरफ, तो एक दशमलव तीन चार एम एल। और दोस्तों प्रति सौ एम एल रक्त में कितना हीमोग्लोबिन पाया जाता है, पंद्रह ग्राम, यानी कि सौ एम एल रक्त में बीस एम एल O2 को अपना है हीमोग्लोबिन। ठीक है, एंड दोस्तों अब बात करेंगे इस प्रकार दोस्तों यह हुआ हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कोशिकाओं तक पहुंचाया। ठीक है, यानी कि फेफड़ों से O2 को लेकर हीमोग्लोबिन कोशिकाओं तक पहुंचाया, यह हुआ ऑक्सीजन का परिवहन। अब बात करते हैं CO2 का परिवहन। CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन तीन चरणों में होता है, बाइकार्बोनेट के रूप में, प्लाज्मा में घुलकर, कार्बोमिनो यौगिक के रूप में। बाइकार्बोनेट के रूप में कैसे होता है कि दोस्तों सत्तर परसेंट CO2 का परिवहन बाइकार्बोनेट के रूप में होता है तथा यह CO2 कोशिकाओं से क्या होता है, एल्वियोलाई में पहुंच जाता है। CO2 कोशिकाओं से एल्वियोलाई में पहुंच जाता है। यह रक्त के पोटेशियम के साथ मिलकर पोटेशियम बाइकार्बोनेट एवं सोडियम के साथ मिलकर सोडियम बाइकार्बोनेट का निर्माण करता है। एंड प्लाज्मा में घुलकर दूसरा स्टेप, प्लाज्मा में घुलकर CO2 plasma में घुलकर कार्बोनिक अम्ल बनाती है। प्लाज्मा में घुलकर CO2 क्या बनाती है, कार्बोनिक अम्ल बनाती है। और सात परसेंट CO2 carbonic अम्ल के रूप में कोशिकाओं से कुपिकाओं में पहुंचता है। अब तीसरा स्टेप होता है कार्बोमिनो यौगिक के रूप में, यानी तेईस परसेंट CO2 कार्बोमिनो यौगिक के रूप में कोशिकाओं से एल्वियोलाई में पहुंचता है, यानी कोशिकाओं में पहुंचता है। ये हुआ CO2 का परिवहन। तीन चरणों में होता है। सत्तर परसेंट CO2 का परिवहन कार्बो बाइकार्बोनेट के रूप में, सात परसेंट प्लाज्मा में घुलकर और तेईस परसेंट कार्बोमिनो यौगिक के रूप में। तो दोस्तों हमने जाना O2 और CO2 का परिवहन कैसे होता है दूसरे स्टेप में। अब तीसरा स्टेप होता है, अब हीमोग्लोबिन कोशिकाओं तक ऑक्सीजन को पहुंचा दिया और कोशिकाओं से कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाई में आ गया और बाहर निकल गया और हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कोशिकाओं तक पहुंचा दिया। उसके बाद की जो क्रिया होती है कोशिकाओं में अब आंतरिक श्वसन होगा, ठीक है। जो कोशिकाओं में श्वसन होता है उसे ही आंतरिक श्वसन कहते हैं, ठीक है। अब हम तीसरा स्टेप में बात करेंगे आंतरिक श्वसन यानी कि internal respiration, जिसे celuler_respiration यानी कोशिकीय श्वसन भी कहा जाता है। इसको ध्यान में रखिएगा क्योंकि आंतरिक श्वसन जो है वो कोशिका में संपन्न होती है। तो आंतरिक श्वसन में दो क्रियाएं होती हैं, अनाक्सी श्वसन जिसे एनारोबिक क्रिया कहते हैं जो O2 की उपस्थिति में होता है, जिसे ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया कहते हैं और यह कोशिका द्रव में संपन्न होता है और इसमें टू एटीपी का निर्माण होता है। और दूसरा होता है ऑक्सी श्वसन जो एरोबिक रिस्पायरेशन कहते हैं, यह O2 की उपस्थिति में होता है, इसे क्रेब्स चक्र भी कहते हैं। यह माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है, इसमें छत्तीस एटीपी का निर्माण होता है। यानी आंतरिक श्वसन में, पूरे आंतरिक श्वसन में दो ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया में दो एटीपी और माइटोकॉन्ड्रिया यानी क्रेब्स चक्र में छत्तीस एटीपी यानी कुल अड़तीस एटीपी का निर्माण होता है। इसी के बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अनाक्सी श्वसन, जिसे अनएरोबिक रिस्पायरेशन भी कहते हैं। तो अनाक्सी श्वसन O2 की अनुपस्थिति में खाद्य पदार्थों का इसमें विघटन होता है, ठीक है। O2 की अनुपस्थिति में खाद्य पदार्थों का विघटन होता है। यह क्या होता है, कोशिका द्रव्य में यह संपन्न होता है। किसमें संपन्न होता है? कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है यानी साइटोप्लाज्म में, ठीक है। और इसमें ग्लूकोज के एक अणु के, ठीक है, इसमें क्या होता है, ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल के अणु का निर्माण होता है। यानी इसके फलस्वरूप CO2, ethyl alcohol और लैक्टिक एसिड तथा कुछ मात्रा में ऊर्जा भी मुक्त होते हैं, ठीक है, कुछ मात्रा में ऊर्जा भी मुक्त होते हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है और इसमें लैक्ट यानी थकावट होती है और लैक्टिक एसिड जमता है और एथिल अल्कोहल, लैक्टिक एसिड और कुछ मात्रा में ऊर्जा ही मुक्त होती है। यानी कि इसमें ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल के अणु का निर्माण होता है तथा इसमें चार एटीपी का निर्माण होता है, जिनमें से दो एटीपी विभिन्न क्रियाओं में खर्च हो जाता है तथा दो एटीपी का शुद्ध लाभ होता है। इसलिए कहा जाता है कि कितने एटीपी बनते हैं? दो एटीपी। जैसे कि ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल के खंडन से दो एटीपी का निर्माण होता है। ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया में इसको ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन आता है कि ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया में कितने एटीपी का निर्माण होता है? दो एटीपी, यानी ग्लूकोज के पायरुविक अम्ल में बदलने की क्रिया को ही ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया में दो एटीपी ऊर्जा उत्पन्न हुआ। उसके बाद यह पायरुविक अम्ल चला जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में। उसके बाद दूसरा स्टेप आता है आपका ऑक्सी श्वसन, एरोबिक इंस्पायरेशन। एरोबिक इंस्पायरेशन में क्या होता है कि O2 की उपस्थिति में खाद्य पदार्थों का विघटन होता है। ठीक है, O2 की उपस्थिति में खाद्य पदार्थों का विघटन होता है, यानी कि ऊर्जा उत्पन्न होता है। इस प्रक्रिया में ग्लूकोज यानी कार्बोहाइड्रेट का पूर्ण रूपेण ऑक्सीकरण होता है, जिसके परिणाम स्वरूप CO2, जल तथा काफी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होते हैं। इसी कारण ग्लूकोज को कोशिकीय ईंधन भी कहा जाता है। ये ध्यान में रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है कि ग्लूकोज किसको कोशिकीय ईंधन भी कहा जाता है, तो ग्लूकोज को। ठीक है दोस्तों, यह सभी कार्य जो है यहाँ पे संपन्न होता है। इसको साइट्रिक अम्ल चक्र या बाई कार्बोक्सिलिक चक्र भी कहा जाता है। ठीक है, यह सभी प्रक्रिया जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर विशेष एंजाइम की उपस्थिति में संपन्न होता है। ठीक है, एंड जो भोजन को ऊर्जा में परिवर्तित करके ऑक्सी शोषण में के फलस्वरूप भोजन को ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ठीक, ग्लाइकोलाइसिस से प्राप्त पायरुविक अम्ल का माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण ऑक्सीडेशन होता है। ठीक है, जैसे कि ग्लाइकोलाइसिस चक्र के बने हुए दो पायरुविक अम्ल जो है एक क्रेब्स चक्र में प्रवेश करते हैं, यानी माइटोकॉन्ड्रिया में प्रवेश करते हैं, और ग्लाइकोलाइसिस से प्राप्त पायरुविक अम्ल का माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण ऑक्सीडेशन होता है। ठीक है, और एक पायरुविक अम्ल से 18 एटीपी बनते हैं, यानी दो पायरुविक अम्ल इसमें प्रवेश करता है। ग्लाइकोलाइसिस चक्र में जो बने हुए दो पायरुविक अम्ल है वो क्रेब्स चक्र में प्रवेश करता है और एक पायरुविक अम्ल से 18 एटीपी बनते हैं और इसलिए दो पायरुविक अम्ल से कुल 36 एटीपी बनते हैं। इस प्रकार ग्लूकोज के एक अणु से अड़तीस एटीपी का निर्माण होता है। ठीक है, यानी कि ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल बनता है, यही पायरुविक अम्ल माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में एक पायरुविक अम्ल से 18 एटीपी यानी कुल 36 एटीपी बनता है, यानी दो पायरुविक अम्ल से 36 एटीपी क्रेब्स चक्र में बनता है, यानी ग्लाइकोलाइसिस के दो एटीपी और क्रेब्स चक्र के 36 एटीपी यानी कुल 38 एटीपी का निर्माण होता है। यानी कि दोस्तों इस प्रकार पूरी कोशिकीय श्वसन यानी आंतरिक श्वसन में एक ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण पर कुल दो प्लस छत्तीस यानी कि अड़तीस एटीपी प्राप्त होता है। यानी दोस्तों क्वेश्चन इस प्रकार से तीन प्रकार से पूछ सकता है, ध्यान से सुनिएगा कि आंतरिक श्वसन में एक ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण पर कितने एटीपी का निर्माण होता है, तो अड़तीस एटीपी का। और अलग अलग जब पूछेगा कि ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया में एक ग्लूकोज से कितने एटीपी का निर्माण होता है, तो दो। और माइटोकॉन्ड्रिया यानी क्रेब्स चक्र में कितने एटीपी का निर्माण होता है, तो छत्तीस। ठीक है, तो इस प्रकार दोस्तों हमने जाना कि कितने स्टेप में हमारी श्वसन प्रक्रिया पूर्ण होती है। आई होप कि दोस्तों सभी पार्ट एक एक चीजें आपको समझ में आई होंगी। आज के बाद आप श्वसन प्रक्रिया में न इंस्पायरेशन को भूलेंगे, न एक्सपायरेशन को भूलेंगे, न ऑक्सी श्वसन को भूलेंगे, न अनाक्सी श्वसन को भूलेंगे। ठीक है, एंड ग्लाइकोलाइसिस, क्रेब्स चक्र, ये सब क्या है ये आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। जैसे कि ग्लाइकोलाइसिस कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है एंड क्रेब्स चक्र जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। यानी अवायवीय श्वसन जो होता है उसे ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं, अनाक्सी श्वसन कहते हैं और अनाक्सी श्वसन को ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं और ग्लाइकोलाइसिस कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है एंड क्रेब्स चक्र जो होता है वायवीय श्वसन जिसे ऑक्सी श्वसन कहते हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। तो दोस्तों आई होप कि दोस्तों सभी चीजें आपको समझ में आई होंगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। और जितने भी टॉपिक अभी बचे हुए हैं उन सभी टॉपिक्स को, जितने भी एनाटॉमी के टॉपिक बचे हैं, फिजियोलॉजी के टॉपिक बचे हैं, उन सबको पूरा करूंगी दोस्तों। उसके बाद जो हेल्थ रिलेटेड टॉपिक हैं, जितने भी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, मिनरल्स, खनिज पदार्थ, विटामिन्स हैं, उसके बारे में भी बताऊंगी। एंड जितने भी डिजीज हैं यानी विभिन्न रोग हैं, संक्रामक रोग, विसंक्रामक रोग, उन सब के बारे में भी बताऊंगी। बस बने रहिए मेरे चैनल पे, हर एक टॉपिक आपको यहाँ पे मिलेंगे। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में होगा कि टाइडल वॉल्यूम क्या है, सप्लीमेंट्री एयर क्या है एंड टोटल लंग कैपेसिटी क्या है, वाइटल कैपेसिटी क्या है, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। तो दोस्तों यदि फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।